क्योंकि भारत के लिए अब ये लीनियर इनोवेशन का समय नहीं है ये समय एक्सपोनेंशनल इनोवेशन का है इस्रो ने केवल दस सेकंड फायर किया भारत का रमन इंजन और एक ही जटके में आरबॉन डॉलर के मार्केट में हो गया बड़ा धमा का इस्रो की क्रिटिकल तकनीक ने उड़ाए नासा और चीन की होश अंत्रिक्ष में अमेरिका और चीन की प्राइवेट दादागरी को सीधा चैलेंज दोस्तों अंत्रिक्ष विज्ञान के क्षेतर में ऐसा कदम बढ़ा दिया है इस्रो ने जो भारत को स्पेस टेकनोलोजी में दुनिया से मीलो नहीं बलकि कई प्रकाश वर्स आगे कर देगा अमेरिका चीन रूस या फिर यूरोप भी भारत से मुकाबला करने की पॉजिशन में नहीं रहेंगे दुनिया में सबसे विश्वसनिय किफायती और बेहद कम वक्त में लांच करने में महार थी इस्रो के वैग्यानिकों ने एक बार फिर से दुनिया में अपनी विश्शग्यता का ऐसा डंका बजाया है जिसके बाद से सेटलाइट लांच करने की काबिलित रखने वाली दुनिया की बड़ी कमपनिया यानि की ऐलान मस्क की स्पेस एक्स जेब बेजोस की ब्ल्यू ओरिजन और वर्जन गैलेक्टिक की अब पूछ हटने वाली है क्योंकि दोस्तो अब भारत की कमपनिया वो काम करने वाली हैं कि अब इन कमपनियों को कोई नहीं पूछने वाला है क्योंकि इनकी महंगी टेकनलोजी के जबाब में आब भारत में बहुत ज़्यादा किफायती लांच आप्शन मिलने लग जाएंगे दोस्तो इसरो की इस बड़ी चलांग की पूरी डिटेल इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ लिहाजा मेरे साथ बने रहिए और दोस्तो अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो फिर इससे जरूर अभी कर लीजिए क्योंकि दोस्तो ये वीडियो बहुत धमाकेदार होने वाला है और ये भारत को अब स्पेस सुपर पावर बनाने की काबिल दिखाने वाला वीडियो है दोस्तो दोस्तो कुस्वक्त पहले मोधी सरकार ये देखकर के हक़्ी बक्की रहे गई थी कि इस्रो की लैब्स में आर्बों खर्बों का खजाना चीपा पड़ा है पता चला कि इस्रो की critical technologies भारत की private company के लिए किसी बड़े वर्दान से कम नहीं है और दोस्तो तुरंथ ही मोदी सरकार ने एतिहासिक decision लेते हुए इस्रो की इस technology का commercial इस्तेमाल शुरू कर दिया और अब कुछ ऐसा नतीजा सामने आया है कि पूरी दुनिया हैरान हो चुकी है अब दोस्तो जो result सामने आया है उसके बाद में कहा जा रहा है कि दुनिया की दूसरे बड़े private players आप बोने साबित होने वाले हैं दोस्तो मैं आपको पूरी कहानी बताऊंगा उससे पहले ज़रा ये तस्वीरे देख लीजिए ये लैब इस्रो की है ये facility इस्रो की है इस्रो के वग्यानिक लगी है लेकिन दोस्तो ये जो engine fire हुआ है वो इस्रो का नहीं है ये engine है भारत की सबसे तगड़ी private company स्काई रूट का जिसने एक नया इतिहास लिख दिया है मतलब दोस्तो जिस वक्त हमारा चंद्रियान 3 धरती से 41,351 km से निकल करके अब चांद पर जाने को बेताब है command and control center से भारत के वग्याने के engine को लगातार चलाने में लगे हुए है ठीक उसी दोरान दोस्तो केवल 10 सेकंड के लिए कुछ ऐसा हुआ है जिसे देख करके अमेरिका छोड़िये चीन, यूरोप और रूस के अंदर खलबली मत चुकी है क्योंकि दोस्तो ये engine पूरी तरह से success हो चुका है मतलब ESRO ने space industry में अब वो पहला बड़ा player खड़ा कर दिया है जो विदेसी कमपनियों को सीधी तक कर दे पाएगा दोस्तो इससे भारत के space satellite launch sector के अंदर boom आएगा और देश कमाई के बड़े बड़े options देखने लग जाएगा बड़ी बात तो ये है कि दोस्तो कि ये company अपने launch vehicles की जांस में ESRO की तकनिकी विशेशक्यों की मदद भी ले रही है साल 2018 में पवन कुमार चांदना और नागा भार डागा ने इस sky route aerospace company की रीव रखी थी नीजी तोर पर satellite launch vehicle बनाने वाली एक private company है ये और company छोटे उपगरों को इस्तापित करने वाले तीन launch vehicles बना चुकी है जिसमें एक का तो टेस्ट भी हो चुका है और उस दोरान भी ESRO ने ही बाकाइदा इसका टेस्ट किया था इस sky route ने अपने पहले launch vehicle का नाम विक्रम 1 रखा है sky route aerospace पहला भारती स्टाट अप है जिसके जरिए देश के पहले नीजी रोकेट रमन का भी टेस्ट किया जा चुका है दोस्तों company तीन रोकेट्स पर काम कर रही है इस रोसंस्ता पके विक्रम साराभाई की याद में इन्होंने विक्रम 1, विक्रम 2, विक्रम 3 इनके नाम रखे हैं शार इंजन वाला ये कलस्टर 3.4 के एंड थ्रस्ट जंडेट करता है दोस्तों ये इंजन कई उपग्रहों को एक बार में ही अलग-अलग कक्षाओं के अंदर स्थापित कर सकता है और दोस्तों अब इसी स्काइरूट के दूसरे इंजन को लेकर के भी इस्टरो ने बड़ी गुड न्यूज दे दी है दो सो इसरो ने कहा है कि उसकी लिक्विड थ्रस्टर्स टेस्ट फैसिलिटी में स्काइरूट के रमन टू इंजन का टेस्ट भी सफल हो चुका है जिससे स्काइरूट ने समुद्र लेवल पर 820 नूटन और वेक्यूम में 1460 नूटन का दबाव पैदा करने के लिए बनाया है इंजन में मोनो मिथाइल हाइड्रोजीन और नाइट्रोजन टेट्रकसाइड को इंधन के तौर पर यूज किया गया है इस इंजन को केवल 10 सेकिंड के लिए फायर किया गया और ये पूरे परामीटर्स पर खरा उत्रा है अब ये विक्रम वन रोकेट के 4th स्टेज के अपने साथ 225 किलोग्राम वजन का पेलोड धरती से 500 किलोडर हाइट वाली कखशा में स्थापित कर सकता है वही दोस्तों विक्रम 2 रोकेट 410 किलोग्राम वजन और विक्रम 3 रोकेट 580 किलोडराम का पेलाउड केरी कर सकते हैं और दोस्तों स्काइरूट को बैकप देकर के इस रो ने अब तक के इस अंत्रिक्ष के अंदर सेट्राइफ लॉंस में अमेरिका की प्राइवेट कमपनियों की दादगरी के दिन ला दिये हैं क्योंकि इससे अब एलोन मस्क को बड़ा जटका लग सकता है क्योंकि दोस्तो जिस रफ्तार से भारत आगे बढ़ रहा है वो अगर ऐसे ही बढ़ता रहा तो भारत के अब तक 150 से ज़्यादा स्टार्ट अपस इस्पेस सेक्टर में आ चुके हैं और वो जब तगड़ा धमाल मचाएंगे तो फिर पूरी दुनिया का हिलना तै है दोस्तो आज की डेट में इसरो अंत्रिक्ष के 600 अरब डॉलर के मार्केट को कैप्टर करने में जुटा हुआ है और इसमें चीन छोड़िये नासा और स्पेस एक्स भी धड़ाम होने वाले हैं क्योंकि बहुती कम लागत में भरोसे के साथ स्पेस मिशन लांच इसरो कर रह है और जिस तरीके से इसरो अपने तकनीक को भारत की कंपनियों को ट्रांसफर कर रहा है उससे भारत मैनिफेक्ट्रिंग हब बनने की और आगे बढ़ चुका है अब इसरो रोकेट ही नहीं बलकि एक स्पेस क्राफ्ट यानि की स्पेस प्लेन मनाने में भी काम्याव हो चु दोस्तो इसके बाद अर्थ के लॉर और्बिट में कोई भी सेटलाइट लॉंच करना चुट्कियों जैसा खेल हो जाएगा और ये बहुती सस्ता होगा आने वाले वक्त में ये इंडुस्ट्री बहुत तेजी के साथ में ग्रोथ करने वाली है दुनिया में सेटलाइट मैन करनेंगे तो उनको लॉंच करने के लिए सर्विस भी वैसी ही चाहिए होगी और वो अगर सस्ती है तो फिर इसके लिए सबसे ज़्यादा लोग तूट करके पढ़ेंगे दोस्तो इसरो इस मामले में अल्रेडी काफी पैसे बना रहा है इसरो ने अभी तक के 289 मिलियन यु लॉंच कर चुका है जो लगातार धमाल बचा रहा है इसी महीने 26 जुलाई को PSLB C-56 मिशन लॉंच हो रहा है तो दोस्तो चीन की चाती पर सिंगापूर के स्पाइस सैटलाइट्स भेजने वाला है तो वहीं अगले महीने जब 23 अगस्त को चंद्रियां त्री चांद पर ल जुटा हुआ है और वो भी लगातार चल रही है इंडी लिंक्स पर आप देख पा रहे होंगे कि हम लगातार आपको इस तमाम इंफोमेशन दे रहे हैं और दोस्तो अब इस रो अगले ही महीने गगनियान का पैड एबो टेस्ट करने वाला है यान दोस्तो अब इस रो साल 2025 तके 618 डॉलर की मार्केट को कैट्चर करने के लिए बहुत बड़ा मौका तलाशने में जुटा हुआ है और इस मामले में आपका क्या कुछ कहना है कॉमेंट करकी जरूर बताइए दोस्तो